जय स्रीराम साथियों मैं पवन मलिक आप सभी का स्वागत है आज हम एक नए टॉपिक पे बात करेंगे और हमारे साथ जैसे आपने देखा पिछली वीडियो में भी सरमाजी साथ है जो प्रकास डालेंगे एक नए टॉपिक पे काफी लोगों को कन्फूजन है कि हमें कि टहली एक इसको ग्रेटर नोडा में प्रॉपर्टी खरीदनी चाही है और किसको यम्ना में प्रॉपर्टी खरीदनी चाहिए तो सब्हीं बातोंपे डिटेल से बात करेंगे और सृमाजी डेटल से बताएंगे क्योंकि सर्मा जी को काफी पुराने टाइम से काफी experience है क्योंकि काफी पुराने टाइम से property में ही deal कर रहे हैं तो सभी बातों को जानते हैं कि कहां किस तरीके का फायदा है किसको कहां पर property लेनी चाहिए तो पूरी detail से बात करेंगे इसलिए वीडियो को आप last तक देखें समस्कार सर्मा जी सबसे पहले काफी लोग जब हमें call करते हैं तो यही पूछते हैं कि greater noida में क्या rate है यमना में क्या rate है greater noida जैसे की काफी टैंक पहले डवलब हो चुका है तो rate यहां पर ज्यादा है यमना में उसको मुकाब्ले rate कम है चाहिए किसी भी size के plot हो जी तो किसको greater noida में जाना चाहिए और किसको यमना में जाना चाहिए थोड़ा सा detail में आप एक वार बताईए गेटर नोडा और यमना जी दोनों ही अच्छी जिगें हैं बिलकुल बिलकुल और जिन लोगों को एक long time के लिए investment करना है तो यमना में उनके लिए यमना ज्यादा बैस है क्योंकि यमना में अभी थोड़ा समय है वहाँ पर रहने की अभी जो हमारी सुविदा है वह अभी उरिजन की स्कूल हो गया श्कूल है और आपके होस्पिटल है मार्किट है हाला कि वहां पे मार्किट है दनकोर है दोलो पर पर करता है कस्वा गर में अभी और वी क्ष़ीज़ी यह जैसी है वहाँ पर सडके अभी थोड़ा बिजली का पानी का क्नेपटी लिए नहीं जू पर आप ये समझेए कि जब से एरपोर्स रोह जाएगा वहां पर होटल भी आएंगे इंडिस्ट्री वहां पर आई रही है बिल्कुल और आपका जेपी का रेस वाला फार्मला वन रेस जो है वोगी ट्रैक भी है वहां पर फिलम सिटी बन रही है और वहां पर आपका हाईव जी थोड़ा सा मैं आपको बतना हूं कि लोग काफी लोग ऐसे हैं जो इस एरिया में आना चाहेते हैं दूसरी जगाओं से जी तो वो यही देख रहे हैं जैसे काफी लोग वरकिंग हैं आपे कुछ लोगों की अपनी कंपनिया है या वो किसी भी डिपार्टमेंट में है तो वो यह देख रहे हैं कि हमारे रहने का भी आज के टाइम पे हो और एक इन्वेस्टमेंट भी हो नहीं मैंने बता रहा हूं आपको कि यमना तो इन्वेस्ट के लिए बढ़िया है बिल्कुल अगर रहना है हमें करण्ट में रहना है या एक आफ साल में अपना मकाम बना मार्किट भी हैं मॉल भी हैं तो यहां पर रहने के परपस चे तो आपका गेटर नोड़ा बेस्ट बिल्कुल बिल्कुल और हमें हमारे पास पैसा एक्स्टा है फ्यूचर प्लानिंग करना है तो आने वालों वो यम नहीं जाला बेस्ट है इन्वेस्ट अप पिछला टाइ रहने के लिए थे प्लॉट यहां पर उनका पैसा भी बढ़ा है ऐसा नहीं कि खाली यह बस एक रहने के साथ यहां रेट नहीं बढ़ेंगे देखे मैंने बढ़ाया प्रॉपर्टी में तो यह समझे जहां भी आप इन्वेस्ट कर रहे हैं बिल्कुल रहने के परपस नहीं यहां के गोतमनगर जिलेक अंदर नोडाम है यहां यह बढ़ना है सभी जगह बढ़ना इसमें कोई सख नहीं है अभी यह थोड़ डाउन आई यह वह तो खेर आता रहता है अनौर्टमेंट के हिसाब से थोड़ा साथ यह बहुत तो पर जाएंगे मैं आप बता रहा हूं तो बहुत उपर जाने वाले हैं जैसे सुनने माहरा है कि अपरेल में एयरपोर्ट स्टार्ट हो जाएगा तब तक हो सकता है फिलम्चिटी का भी काम हमें मौके पर कुछ देखने के लिए मिल जाए तो उसको देखते हो यह वी रेट तब भी बढ़ेंगे ऐसा नहीं है कि जो बहुत ही ऊपर जाने वाले हैं ढगर थोड़ा रुका है मार्किट तो यसको अगर रहना है आज साल तक रहना है अगर जलदी जबलप और अगर जाते हैं तो रेट भी कम है जैसे कि जू हो गया है मियू हो गया इटा हो गया, सेक्टर 37 हो गया, इस तरह के जो सेक्टर है, उनमें हम प्रॉपर्टी देख सकते हैं, आज भी थोड़ा रेट कम है, परिचो के आसपास का जो एरिया है, जैसे अलपा, बीटा, गामा, डेल्टा, सौन नगरी इस तरह के जो फुली डवलप एक तरीके से परिशन उतनी नहीं है, यहां के मुकाबले, तो उनमें भी हम प्रॉपर्टी खरी सकते हैं, जैसे आज का रेट है, छोटे साइज के अगर प्लॉट हम जाएं, तो देखे हैं, तो दो लाग के आसपास से कुछ चीजे मिल जाती है, अच्छे सेक्टरों में, जो दो लाग क हम जाते हैं, एक सो बीस, या एक सो बासाट, दो सो मीटर, तीन सो मीटर, तो इनके रेट तो कहीं अभी खास इतने ज़्यादा, उस हिसाब से नहीं है, आप नोईडा में देखेंगे, तो आपको दो लाग, तीन लाग, चाल लाग प्रुपे मीटर तक का भी रेट रेट ल आपका नॉलिज पारक टू और थिरी में जो कॉलिज यूनिवर्स्टी है, उन्हीं पर ही एक तरीके से मोस्टली डिपेंड था, मगर आज के टाइम पर आप देखें, तो जो गरेट अनोईडा का इंडेस्ट ले रिया है, जो सेक्टर हैं, वो काफी डवलप हो रहे हैं, क उच्छाल मारा रेट और और अभी और आगे भी जाएंगे रेट, लेकि रहने का परपस से जो अगर रहेंगे लेना चाहते हैं आप तो ये गेटर नोडा ही बेस्ट है, बेस्ट है, अगर अगर डेली से या किसी सहर से आप यहां आके आएं तो एक बार को तो ऐसे और गेट नोडा हो ये यहेत नो येत ओड़्ड हो तो वह टाइम टाइम पर एरिया जल्दी जल्दी डवलप भी करती रहती है, तो उस political णे के रह दिखा से आपको इंवेस्ट मेंट भी जह चैंच, अकर पूरली इनवेस्ट मेंट देख रहे ताब आपके लिए यम career वह अगर जैसे हम यमना को देखें सर्माजी एक बार की आज तो वहां रहने के साथ से अभी नहीं है टाइम लगेगा हो सके दो साल लगे थोड़ा समय लगे रहा है शे साल लगे आठ साल लगे वह टाइम तो डिपेंड आज हम कह दें कि पांट साल में बहुत हो जाए तो वह कह ही न कहीं ठीक नहीं है बागी वह अथोर्टिव डिपेंड करता है किस तरीके से डवलपमेंट होता है तो बागी चीजे तो सभी वहां भी सुब्दा देखने के लिए मिलेंगी पांस साल बाद देखने के मिलें चैसाल आठ साल कभी भी मगर एक रेट जो है वो क्या आप एक अनुमान आप सोचते हैं जैसे आप पिछले 10-15 साल से यमना में ही काम देख रहे हैं तो एक क्या देखते हैं कि 5 साल बाद काफी लोग पूछते हैं जैसे आज चलो इंवेस्टमेंट करता है कोई भी अगर इंवेस्ट करता है तो 2 साल 4 साल 5 साल का हिसाब लेके चलते ह असपास आप क्या रेट देखते हैं जैसे मोसली वहां पे अगर हम रेजिडेंशल में जाते हैं तो 300 मिटर का ही हम अरिया एक देखते हैं minimum जो एरिया एक माना जाता है क्योंकि 300 मिटर की वहाँ सबसे बड़ी सबसे जादा हाँ अपर पूरा 300 मिटर से बहा हुआ है सेक्ट देवल तो निश्चित होना ही है जी चाहे चोटा साइज है बल्फ और डवल से भी ज्यादा हो सकते हैं जिस दिन एरपोर्ट से वह हो जागा रेटों में बहुत ज्यादा उच्छान आने वाला है बिल्कुल उसके बाद में जब वहां पर और चीजें बसेंगी ना पांस साल बनेंगे चोटे बच्छों के लिए भी स्कूल वगएरा तो वहां पर बहुत ज्यादा मार्किट भी मॉल भी जाई चीजेंगे बहुत उपड़ जाएंगे क्योंकि उसका एक रीजन है एक तो एसिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है अपने उसमें भी एक बहुत बड़ी बहुत बड़ी बात है एजूकेशन का भी ऐसा नहीं कि कुछी सेक्टर है बहुत बड़े बड़े और काफी सेक्टर है बहुत बड़ा एरिया है जो आपका एजूकेशन का हो या इंडेस्टल एरिया हो काफी इंडेस्टी आज के टाइम पर वरकिंग में है जैसे कि आपक बाता है कि allotment आ गई अब दो लाख लोग है जो लोग है प्रॉपर्टी लेना चाहेते हैं वो भी समझते हैं दो लाख लोग कि बहुत लोग होते हैं उनमें से भी अगर मार्केट में खरीदने के लिए हजान लोग भी आ जाएं रिसेल में तो उतने भी प्लॉट नहीं मिल पाएंगे उसी से मार्केट ऊपर चली जाएगी दो लाख बहुत क्वांटिटी होती है अभी तो सबने भराय चाहें प्लॉट की संक्या कम हो मगर सभी यह सोचते हैं हमार निकला है हमारा निकला है क्योंकि रेट का मैं अलॉट्मेंट का उसको देखते हुए तो रेट तो हमेशा बढ़ेंगे जब दो लाख लोग एप्लाई कर सकते हैं तो रिसेल में भी खरीदने जरूर लाइगे जरूर लेंगे आप हमारे लिए इस तरह की प्रॉपर्टी न बिल्कुल है और अभी आपको यह जो हो जागा उसके बाद भी रेट में उच्छा लाने वाला उच्छा लाएगा तो मेरा यह करना चाहिए जो लोग करना चाहें तो इस समय इंवेस्टमेंट कर सकते हैं यह नहीं है कि जैसे देखने कि रेट तो कम हो रहा है यह तो हर वा सब्सक्राइब है और आप अगर खाली इंवेस्टमेंट देखने हैं फ्यूचर देखने हैं कि हमारे बच्चे दस साल बाद या आख साल बाद एक अच्छी जगा पर जाए तो उसके लिए आप यमना देखें इन्वेस्टमेंट भी और रहने के साथ जी अब क्या है कि सर् का एरिया हो या वो यमना का एरिया हो आब कुछ ऐसी प्रॉपर्टी की जो जो यह अथौर्टी के रेजिडेंशल प्लॉट है इन से अलग इसी तरह के प्लॉट और आप जैसे 6% यहां पे किसान को टावा दी है यमना में 7% मगर यमना में अभी रेजिटी नहीं है क्योंकि म इसे बना सकते हैं और रहने के लिए उसमें दोनों चीज लाग़ों हो जाती है इसलिए यह बिलकुल कि किसानों को एक बता जा किसान को किस्को तरीके से दिया जा जाता कि किसानों को मावजा मिला था जिन की जमीन अथो तो उनको चेट परसंट दिया था आप बढ़ा करके दस परसंट कर बिल्कुल यमनाकंदर भी 7 परसंट वह भी उदा सो गाँ हो जाएगा उसमें वह जाएगा जी तो उसमें उनको जो रहने के लिए जीगे तो यह वह प्लोट है जो उनको गामों के पास में ही लगा दिये से पहले रास्ता साड़े साथ मीटर का था बारे मीटर भी कर दिए गए तो वह कह लोगों के खाईने के लिए जिन पर कम बज़र है प्रादिकर जो रेट है उससे थोड़े कम उसमें मिल जाते हैं बिलकुल नहीं इसको अथर्टी देती ही किसानों को इसलिए है कि आप इसमें अपना रेजिडेंशल भी काम करें और कोमर्चल भी कर लें उसका दोने बेनिफिट है तो उसमें भी आप जा सकते हैं जो भी है और सबसे बड़ी बात और रइस्टा प्रोट है जिस तरीके से अपने प्रोटों में काम करती है राइ्ट का पानी का वह सारी उसमें सारी सब्धाईं अथो डेती है वह टांस फर होना है यसी रेजिडेंशल में के अटों के क्योंकि सब्तिए डवलप करती तो नहीं में बढ़े भी हैं छोटी भी सभी तरे के प्रोट है वो भी एक इंवेस्टमेंट के साथ है क्योंकि हमने पहले देखा आप से पहले हम देखते थे तो तीस हजार पैते जार चाले सार रुपे मीटर हुआ करते थे आज वही प्लॉट का फी लोकेशन पे वहां यह बड़े साइज के वहां पर रोड हैं वहां भी रेट उपर चाहिए तो दो लाग तीन लाग रुपे मीटर तक का भी रेट है जो किसाम कोटे के प्लॉट है पाच परसेंट आवादी के अभी तो यमना में ही अन्रेइश्टर लोग देख रहे हैं खरीद भी रहें वही प तो यह किलियर है सर्माजी की आज के टाइम पे अगर हम रहने के साबचे देखते हैं तो हमें गिरेटर नोड़ा देखना है चाहिए हम उसमें किसान कोटा प्लॉट आवा दी देखें वह भी सेफ चीज़ें ट्रांसपर रेजिश्टी दोनों काम होते हैं चाहिए हम फिर और हमें अगर इंवेस्टमेंट देखना है तो फिर हम सीधा यहां आंख बंद करके बिल्कुल तो यही जानकारी आज की वीडियो में आपको देने थी इससे लेटर कोई भी आपके मन में डाउट है कुछ आप जानना चाहते हैं तो आप हमें दियो हैं नमरों पे कॉल कर स चैनल या फिर आप यमना में किसी भी सेक्टर में कोई भी साइज आप लेना चाहिते हैं जैसे चोटा साइज आपको आपको अच्छी लेगी हो तो यहादा से यादा से शेयर करें उन लोगों के पास जो थोड़ा कन्फ्यूज है कि हम ग्रेटर नडम प्रोपर्टी ने उनके पास आप हमारी वीडियो को सेयर कर सकते हैं चैनल पर पहली वार आएं चैनल को जरूर सब्स्राइक करें बैल बटन पर किलिक करें जिससे फिचरों कोई भी वीडियो पर चल पर अप्लोड करते हैं किसी प्रॉपर्टी से लेटेड या किसी इंफॉर्मेशन से नगस्कार